अस्सलाम दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट। आज जिस जगह मैं जा रहा हूँ बहुत ही प्यारी जगह है और बहुत ही खूबसूरत जगह है। जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, please subscribe to my channel. ये ज़रूरी है क्योंकि इसी तरह मैं और आप एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे। चलिए वीलॉग को स्टार्ट करते हैं। I hope you will enjoy this vlog. So let's go.
Guys, आज हम जा रहे हैं जर्मनी की बहुत ही मशहूर और बहुत ही बड़ी castle जिसका नाम Neuschwanstein Castle है। तो ये castle जर्मनी के शहर म्यूनिख के बहुत ही पास है। आप वहाँ से आराम से दो घंटे में बाय ट्रेन और बाय बस जा सकते हैं।
तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर, अब वहाँ पहुँचना है और कारवां स्टार्ट हो गया है इंशाअल्लाह ताला। पहुँच जाएंगे।
तो castle पहुंचने के लिए काफ़ी चलना पड़ेगा। castle जाने के लिए दो तरीके हैं, या तो आप ख़ुद हाइकिंग करके जा सकते हैं, वरना आप यहाँ से बस भी ले सकते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना पाँवों को थोड़ा सा आराम दें और बस ले लें। तो अब मैं जा रहा हूँ बस स्टॉप की तरफ।
तो इन खूबसूरत पहाड़ों के बीच में काफ़ी सारे होटल्स बने हुए थे क्योंकि यहाँ पर काफ़ी टूरिस्ट आते हैं और यहाँ पर स्टे करते हैं और castle को देखने जाते हैं।
क्योंकि ये castle जर्मनी का one of the best tourist spot है। जो लोग भी जर्मनी आते हैं उनके लिए ये मस्ट सी एक्सपीरियंस है। तो फाइनली गाइस, मुझे मेरी बस नज़र आ गई है। अब मैं जा रहा हूँ बस में बैठने के लिए और ऊपर पहुँच के फिर मिलते हैं आप लोग से।
तो फाइनली हम castle के थोड़ा सा पास आ गए हैं। तो castle देखने के लिए दो जगहें हैं, या तो आप castle को ऊपर ब्रिज से देखें जहाँ से castle का पूरा व्यू दिखता है, या तो फिर castle को आप वहाँ से देखें जहाँ पर आप castle के अंदर इंटर भी हो सकते हैं। तो पहले हम चलते हैं castle के नीचे वाली साइड की तरफ, जहाँ से हम castle के अंदर भी जा सकते हैं। इस castle की ख़ास बात यह है कि इस castle को हम फेरी टेल castle भी कहते हैं, जैसे परियों की कहानी वाली castle, क्योंकि उन्नीस सौ पचास में वाल्ट डिज़नी ने इस castle से इंस्पायर होकर एक castle अपनी कार्टून मूवी में बनाई, जिसे हम सिंड्रेला castle कहते हैं।
तो castle का सीन ऑन है और आप लोग को भी दिखाते हैं कि सिंड्रेला कहाँ पर है और कहाँ छुप के बैठी हुई है। सिंड्रेला, मैं आ गया हूँ, बस रास्ते में हूँ।
तो हम castle के बिल्कुल पास आ गए हैं इस वक्त, और castle बहुत ही बड़ी है और बहुत ही खूबसूरत है। इसकी बिल्डिंग और उसका आर्किटेक्चर बहुत पुराना है और बहुत ही खूबसूरत है। तो ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये castle का पूरा मैप है कि castle कितनी बड़ी है। आइए चलते हैं हम castle के अंदर। मगर castle में जाने से पहले बहुत ही अफसोस के साथ आप लोगों को बाहर ही छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि गार्ड ने हमें castle में अंदर वीडियो बनाने से मना कर दिया। मगर मैंने कुछ तस्वीरें लगाई हैं ताकि मैं आप लोगों को दिखा सकूं कि castle अंदर से कैसा दिखता है। तो आइए वो तस्वीरें देखते हैं और एंजॉय करते हैं। ये castle तकरीबन उन्नीस हिजरी में उस वक्त के किंग लुडविग टू के कहने पर बनाया गया।
अभी हमने अंदर का टूर किया है और काफ़ी खूबसूरत थी अंदर से और बाहर से भी काफ़ी खूबसूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया अमाद आपके ड्रोन की वीडियो का। It's looking awesome. I hope सबको पसंद आई हो। मौसम थोड़ा चेंज हो गया है यहाँ पर। तो ये जर्मनी की खूबसूरती है। यहाँ सुबह गर्मी होती है और शाम में बिल्कुल मौसम चेंज हो जाता है। और और जिस चीज़ का डर था वही हुआ है और बारिश स्टार्ट हो गई है। तो गाइस अब निकलते हैं घर की तरफ थोड़ा। और मेरी थोड़ी सी कोशिश थी यहाँ पर आके आप लोगों को दिखाने की। बहुत ही बेहतरीन castle है और बहुत ही खूबसूरत है। I hope आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा हो। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत ख्याल रखें, अपने माँ बाप की दुआएं लेते रहें। अल्लाह हाफिज़।